दोस्तों बहुत आसान है किसी भी ड्राइब को FAT32 से NTFS में कनवर्ट करना हमारे केस में Windows 7 की मसीन है आपके केस में Windows XP, Windows 7, Windows 8 या Windows 10 कुछ भी हो सकते हैं या Server Operating System like Windows Server 2003, Windows Server 2008, Windows Server 2012 और Windows Server 2016 अगर आपके पास किसी भी तरह का Operating System है और उसमें जो ड्राइब है FAT32 है या आपका एक्स्टरनल हार्ट ड्राइब भी हो सकते हैं USB हार्ट ड्राइब अगर वो FAT32 से फॉर्मिटेड है फाइल सिस्टम और उसके अंदर कुछ डेटा स्टोर है और आप नहीं चाहते हैं कि NTFS में Convert करें और नहीं चाहते हैं कि आप कोई डेटा लॉस हो तो वैसे कि इसमें आप FAT32 से NTFS में Convert कर सकते हैं अपने फाइल सिस्टम को Security Point of View से ताकि आप अपने डेटा को और भी ज्यादा से ज्यादा से क्योर करें क्योंकि आपको इस NTFS फाइल सिस्टम के ऊपर इंक्रिप्शन, डिक्रिप्शन, इंडेक्सिंग, आर्काइविंग, डिस्क कॉम्प्रेशन, डिस्क कोटा, सक्याओरिटी वगरा की फीचर्स मिलती हैं तो FAT32 फाइल सिस्टम से NTFS में कैसे कंवर्ट करेंगे, इसके लिए आप स्टार्ट बटन पर क्लिक करें, CMD प्रेश करें, यहाँ पर राइट क्लिक करके रन आज अड्मिनिस्टेटर पर क्लिक करें, और आपके पास एक कमांड प्रॉम्ट विंडो ओपन हो जाएगी, अ हमेशा, राइट क्लिक रन आज अड्मिनिस्टेटर, हमेशा आपको एलिवेटर प्रॉम्ट यूज करनी चाहिए, क्योंकि आप अड्मिनिस्टेटर, अड्मिस्टेटिव वर्क करेंगे यूज, ओके, यहाँ पर हम कमांड चलाएंगे, कन्वर्ट, स्पेस, ड्राइब का दोस्तों, इंटर की प्रेस करना है, जैसे ही कि आप इंटर की प्रेस करेंगे, आप से यह वॉल्यूम लेवल पूछेगा, तो आप देख सकते हैं कि हमारा जो ड्राइब है, ड्राइब, उसका वॉल्यूम लेवल ट्राइब अंडर्स्कोर 2 है, तो मैं यहाँ पर लिख दे अब भी फाइल सिस्टम जो है फैट 32 बनी हुई है एक बार मैं इसे रिफ्रेज करता हूँ तो देखिए क्या होता है दोस्तो देखिए आप एंटी एफस जो ही ये कनवर्ट हो चुकी है इसके अंदर से जो डेटा बिलॉंग कर रही थी वो भी जो है इसके अंदर बनी हुई है और यहां पे जो कमांड प्रॉम्ट मैंने रन किया था यह कनवर्जन जो प्रॉसेस है वो कंप्लीट हो चुकी है यानि आप कनवर्ट कमांड के थूरू आप अपने डेटा ड्राइब को भी कनवर्ट कर सकते हैं फाइल सिस्टम एंटी एफस में बदल सकते हैं मैं इसके प्रॉपर्टी में जाओं तो आप देखिए यहां पे कॉम्प्रेशन ओके इंडेक्सिंग फिचर्स सेक्योरिटी फिचर्स सास्ता डिस्क कोटा की फिचर्स आपको मिल जाती है प्लस आप किसी भी एंटी एफस वॉल्यूम के अंदर से बिलोंग कर रही हुई डेटा के य यहां पे आपको नॉलेज अपडेट करना चाहूंगा कि ऐसा भी पॉसिवल है कि आप एंटी एफस से फैट 32 में कनवर्ट कर सकते हैं लेकिन उसके लिए अगर मैं फिर से कनवर्ट स्पेस डी कॉलन स्पेस स्लैस एफस कॉलन अब मैं फैट 32 लिखूं तो यह एंटी एफस से फैट 32 में माइक्रोसफ्ट की जो कनवर्ट कमांड है वो काम नहीं करती है इसके लिए मैं एक अलग से वीडियो बना रहा हूं एंटी एफस से फैट 32 में भी कनवर्ट हो जाती है दोस्तों बिना डेटा को लॉस किये हुए ओके सो आप हमारे उस वीडियो को वाच करें और कैसे मैं एंटी एफस से फैट 32 में डेटा को कनवर्ट कर रहा हूं और सॉरी ड्राइव को कनवर्ट कर रहा हूं बिना डेटा को लॉस किये हुए आप वो उस वीडियो में वाच कर सकते है लेकिन जो Microsoft की DOS की कमांड है कनवर्ट कमांड यह कि एवल फैट 32 से एंटी लुज करूं तो आप देख सकते हैं कि पाथ कमांड से जो हमारा जो system drive है वो है C drive और system drive को भी हम लोग convert command के through convert कर सकते हैं बस जैसे मैं अगर convert करना चाहूं तो convert space c colon s fs colon ntfs करूं तो यह convert process start हो जाएगी अगर यह C drive FAT32 file system हो बस अंदर यह होगा कि system drive को अगर मैं convert करूं FAT FAT32 से NTFS में, तो वो एक बर reboot जाएगी, ओके दोस्तों, लेकिन यहाँ पर आपको ध्यान रखने वाली बात है, कि NTFS से FAT32 में जो convert करेंगे, उसके लिए Microsoft की जो command ये convert command वो use नहीं होगी, इसके लिए आप हमारे दूसरे वीडियो को watch करें, और बिना data को loss किये हुए, NTFS से FAT32 में आप convert कर सकते हैं, आसा करता हूँ दोस्तों, ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई, तो आप हमारे लाइक बटन को प्रेस करें, इससे हम लोगों को motivation फिल होती है, और भी हम लोग ऐसे इसे टेकनिकल वीडियो हम अपने चै में कमेंट करें, मैं कुड़ी कर से कोशिच करूँगा आपके कमेंट का reply करने का, साथ-साथ अपने दोस्तों और फ्रेंज के साथ, रिलेटिव के साथ इस वीडियो को शेयर करें, उनके लिए भी इंफर्मेटिव पसंद आई, थैंक्यों